नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। शुरुआत करेंगे खबरों की। गोरखपुर के एक सनसनीखेज मामला सामने आया है, जहां पर गोरखपुर के खोराबार इलाके के रायगंज में पति पत्नी और बड़ी बेटी की गला हत्या कर दी गई है। और एस एस पी ने मिली जानकारी के मुताबिक मृतक गामा निषाद और उनकी अड़तीस वर्षीय पत्नी और बेटी प्रीति की हत्या लगभग नौ बजे के आसपास कर दी गई थी। ये लोग एक कार्यक्रम में शामिल होने पैदल जा रहे थे, तभी रास्ते में घात लगाकर बैठे हत्यारों ने मौत के घाट उतार दिया। वहीं मौके पर पहुंची पुलिस ने शवों को कब्जे में लेकर आरोपियों की जांच शुरू कर दी है। और इसी खबर पर ज्यादा अपडेट के लिए मेरे सहयोगी धनेश मेरे साथ लाइव जुड़ गए हैं। धनेश, लगातार ये कहा जा रहा है कि अपराध को कम किया जाएगा, लेकिन गोरखपुर हो, प्रयागराज हो, यहां से सनसनीखेज जो वारदात है रोजाना सामने आ रही है। आखिर क्या हो गया है गोरखपुर में और प्रयागराज में जो पुलिस एक्शन नहीं ले पा रही है, या एक्शन ले रही है तो काफी समय बाद ले रही है?
मैं काजल आपको बता दूं कि अभी पिछले दिनों जो प्रयागराज में अभी ट्रिपल मर्डर हुआ था और बात, बात करें कि मंदिर पे हमले की बात हुई थी। कुछ दिन पहले मुर्तजा अब्बासी के द्वारा मंदिर के सुरक्षा बलों पे पुलिसकर्मियों पे हमला किया गया था। वहीं अब बात आ रही है कि कल रात जो है तीन ट्रिपल मर्डर किया गया है। एक मामला खोराबार थाना क्षेत्र के रायगंज का है, जो कि एक तरफा प्यार का मामला बताया जा रहा है।
हम्म
एक तरफा प्यार, दस साल से प्यार जो है आलोक पासवान नाम बताया जा रहा है सिलसिले की, जो सिलसिले ने माँ बेटी और बाप के तीनों की हत्या की है। और रही बात बात कर जाए तो पुलिस प्रशासन की, तो देखा जाए लगातार मुख्यमंत्री की तरफ से लगातार कहा जा रहा है कि जुर्म करने वाले और माफिया जो भी है, भू माफिया या किसी प्रकार की जो कतई बर्दाश्त नहीं की जाएगी। लेकिन उन्हीं के जो उन्हीं के पुलिस प्रशासन जो है पूरे सुस्त नजर आ रहे हैं और घटनाओं पे घटनाएं होती जा रही है।
हम्म
काजल
बिल्कुल धनेश, यानी ये कहा जा सकता है कि कोशिश बहुत की जा रही है, लेकिन उसके बावजूद भी जो अपराधी हैं वो कहीं ना कहीं उनकी बौखलाहट जो है वो साफ तौर पर सामने आ रही है। अब तक कितने आरोपी इस पूरे मामले में पकड़े गए हैं और क्या कुछ ये पूरा मामला है, क्या कुछ पुरानी रंजिश थी, क्यों हत्या की गई परिवार की, क्या कुछ वजह सामने आ रही है?
देखिए काजल मैं बता दूं कि जैसा कि पुलिस का कहना है, स्थानीय लोगों का कहना है कि एक तरफा प्यार का मामला बताया जा रहा है कि दस साल से जो है ये आलोक पासवान नाम का व्यक्ति जो है अपने मामा के घर आके रहता था, अपने मामा के घर आके रहता था और दस साल से एक तरफा प्यार इनका चल रहा था और लड़की के कई बार लड़की से कई बार बात करना चाहा, उसके बाद उस लड़की ने उनको मना कर दिया। उसकी शिकायत भी लड़की ने माँ बाप से नहीं की थी।
हम्म यानी एक तरफा प्यार के मामले में यह हत्या की गई है।
जी बिल्कुल, एक तरफा प्यार है। और सिलसिले आती है लड़की अपने चचेरी बहन के वहाँ शादी में जा रही थी लड़की माता पिता के साथ, वो घात लगाए बैठा हुआ था कि लड़की यहाँ से गुजरेगी माँ बाप के साथ, और मौका मिलते धारदार हथियार से तीनों पे वार कर उनको तुरंत वहीं पे नष्ट नाबूद कर दिया।
हम्म ठीक है, शुक्रिया तमाम जानकारी पहुंचाने के लिए धनेश। तो ये मामला गोरखपुर का, जहां पर पति पत्नी बेटी को मौत के घाट उतार दिया गया। इसके पीछे की वजह जो है वो एक तरफा प्रेम बताई जा रही है। फिलहाल इस पूरे मामले की छानबीन पुलिस कर रही है और कुछ आरोपी पकड़े गए हैं, कुछ जल्द ही पकड़ लिए जाएंगे जो इस पूरी वारदात में शामिल थे। आगे बढ़ते रुख करेंगे कुछ और खबरों का। देश भर में मंदिर मस्जिद में लाउडस्पीकर की आवाज को लेकर चल रहे विवाद के बीच uttar pradesh में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के आदेश का असर नजर आ रहा है। यूपी के कई मंदिरों में तो लाउडस्पीकर ही निकाल दिए गए हैं, वहीं हजारों स्थानों पर लाउडस्पीकर की आवाज को परिसर तक ही सीमित कर दिया गया। uttar pradesh में जहां सत्रह हजार स्थानों पर लाउडस्पीकर की आवाज कम हो गई है, तो वहीं एक सौ पच्चीस स्थानों पर इसको हटा दिया गया। बता दें कि सी एम योगी का आदेश है कि अजान और हनुमान चालीसा के लिए माइक का प्रयोग किया जा सकता है। हर किसी को धार्मिक आजादी है, लेकिन माइक की आवाज परिसर के बाहर ना जाए। देश में इन दिनों अजान और हनुमान चालीसा को लेकर भी विवाद खड़ा हुआ है, जो कि कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक सुना जा सकता है। ऐसे में सावधानी बरतते हुए उन्होंने इसे लेकर पहले से ही आदेश जारी कर दिए हैं। तो सी एम योगी आदित्यनाथ ने आदेश जारी किए हैं, लाउडस्पीकर की आवाज जो है वो कम होनी चाहिए, चाहे वो मंदिर में लगे हों चाहे वो मस्जिद में लगे हों। सत्रह हजार ऐसी जगह जो है वो चिन्हित की गई है। आदेश दिया गया है कि हर किसी को धार्मिक आज़ादी है, लेकिन माइक की जो आवाज़ है, यानी कि जो लाउडस्पीकर पर आवाज़ आपको सुनाई देती है, वो परिसर के बाहर नहीं जानी चाहिए। आपको बता दें कि इन दिनों अजान और हनुमान चालीसा को लेकर देश भर के अलग अलग इलाकों में विवाद लगातार देखा जा रहा है। ये विवाद लगातार बढ़ता जा रहा है। ऐसे में पहले से ही योगी आदित्यनाथ ने आदेश दे दिए हैं ताकि uttar pradesh में ऐसा कोई विवाद नजर ना आए। बागपत में भूमाफिया यशपाल तोमर के खिलाफ पुलिस की बड़ी कार्रवाई सामने आई, जहां पुलिस ने यशपाल तोमर के एक करोड़ अठारह लाख की संपत्ति को कुर्क कर दिया। इसके साथ ही पुलिस ने अठारह बीघा के करीब कृषि भूमि और गांव के दो प्लाट मकान को भी कुर्क कर दिया है। जानकारी के मुताबिक हरिद्वार डी एम ने इस कार्रवाई के आदेश दिए।
अधिकारी हरिद्वार Uttarakhand महोदय के आदेशानुसार धारा चौदह एक uttar pradesh गृह बंद समाज विरोधी क्रियाकलाप अधिनियम बनाम यशपाल तोमर पुत्र महेंद्र तोमर निवासी ग्राम बरवाला थाना बरवा थाना रमाला जनपद बागपत हाल निवासी डी वन पटपड़गंज दिल्ली के आदेश के अनुपालन में ग्राम बरवाला में स्थित खसरा तीन सौ छब्बीस, खसरा नंबर तीन सौ चौबीस और खसरा नंबर तीन सौ चौंतीस कुल भूमि लगभग बारह पॉइंट चार सौ सतहत्तर हेक्टेयर अनुमानित कीमत नब्बे लाख रुपए को।
बागपत से आ रही दिल्ली यमुनोत्री हाईवे पर एक कार में आग लगने से अफरा तफरी मच गई। वहीं कार में बैठे पिता और उसके बेटे ने कार से कूदकर अपनी जान बचाई, जिसके बाद मौके पर पहुंची फायर ब्रिगेड की टीम ने आग पर काबू पाया। बिजनौर में चांदपुर पुलिस को बड़ी सफलता मिली है। बता दें कि पुलिस ने पांच शातिर रिक्शा चोर गैंग का पर्दाफाश किया। वहीं पुलिस ने इन चोरों के पास से चोरी की गई छह रिक्शा और अवैध शस्त्रों को बरामद किया है। वहीं पकड़े गए चोर गैंग की हिस्ट्री शीटर और गैंगस्टर्स के खिलाफ आगे की कार्रवाई की गई।
शॉर्ट सर्विलांस एवं चांदपुर पुलिस ने ई रिक्शा के चोरों का एक गिरोह का पर्दाफाश किया है, जिसमें तीन चोर और दो कबाड़ी जहां पर ये बेचते थे, इनको गिरफ्तार किया है। इनके कब्जे से छः ई रिक्शा बरामद हुआ है। एक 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 ई रिक्शा की कीमत लगभग सवा सवा लाख रुपए है। इनके कब्जे से दो तमंचे, चाकू भी बरामद किए गए हैं। इनका कार्यक्षेत्र भीमपुर दीपा, चांदपुर, नूरपुर, कीरतपुर और अफजलगढ़ एवं कुछ अन्य घटनाएं भी हो सकती हैं। तो इनका पर्दाफाश हुआ है, इनको गिरफ्तार करके भेजा जा रहा है। इनके गिरोह को पंजीकृत कराया जाएगा, हिस्ट्री शीट खोली जाएगी, गैंगस्टर एक्ट के तहत अभियोग पंजीकृत करके अन्य विधिक कार्रवाई की जाएगी।
अपर पुलिस महानिदेशक गोरखपुर जोन पहुंचे, जहां नगर निगम में उन्होंने I T M S द्वारा बनाए गए ट्रैफिक व्यवस्था का निरीक्षण किया। उन्होंने वहां के तैनात अधिकारियों को भी चालान करने के निर्देश दिए। उन्होंने कहा कि जेब्रा क्रॉसिंग अगर क्रैश करते हैं तो तत्काल उनको चालान कर दिया जाए। ये व्यवस्था अगले हफ्ते से लागू हो जाएगी।
गोरखपुर एक महत्वपूर्ण शहर है और ख़ास करके जिस तरह से इसका स्वरूप तेज़ी से बदल रहा है, ट्रैफिक की यहाँ एक समस्या लोगों को सामना करना पड़ता है। खास करके सोमवारी जाम का एक बड़ा नाम यहाँ फेमस है। ना केवल सोमवार को, यहाँ पर अन्य दिनों में भी, because traffic का वॉल्यूम बढ़ता जा रहा है, जगह थोड़ी कम है, थोड़ा इनडिसिप्लिन ट्रैफिक है, लोगों को ट्रैफिक नियमों को पालन करने की उतनी जानकारी नहीं है, इन्फोर्समेंट हमारा ख़राब रहा है। इन सभी विषयों को सामूहिक रूप से देखने से और उसका निस्तारण बेहतर ढंग से कैसे करना किया जाए, इस दिशा में एक अच्छा पिछले कुछ दिनों में काम हुआ, जहां इंटेलिजेंट ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम शहर में लगाया गया है।
हमीरपुर में गोल्डहार्ड इंटर कॉलेज के सामने छात्रों के बीच फायरिंग हुई। जानकारी के मुताबिक गोहान के इंटर कॉलेज में प्रैक्टिकल देने पहुंचे थे छात्र, जिसके बाद दहशत फैलाने के लिए छात्रों ने फायरिंग की। वहीं सूचना पर पहुंची पुलिस ने छात्रों को हिरासत में ले लिया।
अवगत कराना है कि बॉबी राजपूत निवासी ग्राम बरौली थाना चिकासी और विशाल राजपूत निवासी ग्राम अतरा थाना चिकासी, ये दोनों वृंदावन एकेडमी चिकासी के बारहवीं क्लास के छात्र हैं। इन दोनों का आज गांधी गांधी इंटर कॉलेज गोहांड में प्रैक्टिकल था, जिसको ये दोनों देने आए थे। बॉबी और विशाल के बीच पूर्व में विवाद था, जिसके चलते विशाल अपने साथ कुछ बाहरी लड़के लेके आया था। जब इन दोनों के बीच हाथापाई होने लगी, विशाल के साथ जो लड़के आए थे वो बॉबी को और अन्य लोगों को, उसके साथ के लोगों को मारने लगे, तो वहाँ पे मौजूद दुकानदार और स्कूल के और छात्र लोगों ने उन लोगों को दौड़ाना शुरू किया।
तो हमीरपुर का ये पूरा मामला है जहां पर कॉलेज के सामने छात्रों के बीच फायरिंग की तस्वीरें सामने आई है। प्रैक्टिकल देने छात्र पहुंचे थे, इसी बीच किसी बात को लेकर दो गुटों में विवाद हो गया। विवाद इतना बढ़ा कि छात्रों ने एक दूसरे पर फायरिंग कर दिया, जिसके बाद पुलिस मौके पर पहुंची। इस पूरे मामले की छानबीन की जा रही है। कुछ छात्र ऐसे हैं जिनको हिरासत में भी लिया गया है। तो हमीरपुर का ये पूरा मामला बताया जा रहा है जहां पर किसी बात को लेकर छात्रों के बीच विवाद छिड़ गया। विवाद इतना बढ़ा कि छात्रों ने एक दूसरे पर फायरिंग कर दी है। बताया जा रहा है कि प्रैक्टिकल देने के लिए कॉलेज पहुंचे थे छात्र, लेकिन किसी बात को लेकर विवाद हो गया, जिसके बाद सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची है। जो छात्र थे उनको हिरासत में लिया गया है। कुछ और छात्रों को चिन्हित किया जा रहा है। और इसी खबर पर ज्यादा अपडेट के लिए अब्दुल सिद्दीकी हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। अब्दुल, क्या कुछ पूरा मामला है, आखिर क्या वजह थी जो छात्र प्रैक्टिकल देने आए थे वो एक दूसरे पर फायरिंग करते हुए नजर आए?
जी मैं आपको बता दूं, ये पूरा जो मामला है सरीला के गोहान क्षेत्र के गांधी इंटर कॉलेज का है, जहां पर दोनों छात्र हैं और वो पेपर देने गए हुए थे, प्रैक्टिकल का टाइम था, जिसमें दोनों में कुछ पुरानी रंजिश चल रही थी, जिसके चलते बहस हो गई और आपस में इन्होंने कॉलेज के बाहर फायरिंग कर दी, जिसको पुलिस ने तुरंत संज्ञान में लेते हुए दोनों को अरेस्ट कर लिया है और जांच के लिए भेज दिया।
कितने छात्र बताए जा रहे हैं जिन्होंने फायरिंग की है और इनके पास हथियार कहां से आए, ऐसी कोई जानकारी?
जी ये लोग पुराने मतलब अपने हथियार रखे हुए थे, अपने लेके आए थे अपने अपने घर से, और वहां पे ये लोग आए हैं, चार चार लोग बताया जा रहा है कि चार लोग उस तरफ से थे, चार लोग इस तरफ से थे, और दोनों लोग गए हैं, जाके इन्होंने प्रैक्टिकल को लेकर के कुछ कहा सुनी होगी, जिसको लेकर के इन्होंने फायरिंग वहां शुरू कर दी।
हम्म ठीक है, शुक्रिया तमाम जानकारी पहुंचाने के लिए। तो हमीरपुर का ये पूरा मामला है जहां पर कॉलेज के सामने किसी बात को लेकर विवाद हुआ और विवाद इतना बढ़ा कि छात्रों ने फायरिंग कर दी। चार ही छात्र बताए जा रहे हैं, इनके पास से हथियार कहां से आए, कैसे आए, तमाम सवाल हैं जिनके जवाब पुलिस तलाश रही है। जौनपुर में बीते तेईस अप्रैल को शाहगंज कोतवाली क्षेत्र के सिधाई गांव के नाले में युवक का शव मिला। वहीं मृतक युवक का शिनाख्त राज राव निवासी अंबेडकर नगर बस्ती शाहगंज के रूप में हुआ है। मृतक के शरीर पर चोट के निशान हैं। वहीं परिजनों ने हत्या की आशंका जाहिर करते हुए पुलिस को तहरीर देकर न्याय की गुहार लगाई। घंटा के तेईस घंटे के अंदर पुलिस ने हत्याकांड की खुलासा कर दो आरोपियों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है।
देखिए, तेईस तारीख को रेलवे ट्रैक के किनारे थाना क्षेत्र शाहगंज में एक डेड बॉडी मिली थी, जिसके युवक की उम्र लगभग इक्कीस बाईस साल थी। इस पर तत्काल जांच की गई और जो अज्ञात बॉडी थी उसका पहचान कराया गया, तो वहीं भादी क्षेत्र का रहने वाला था। वो एक शादी में आया था, उसी के दोस्त द्वारा उसको मार के वही रेलवे ट्रैक के किनारे डाल दिया गया था। इस संबंध में तत्काल एफ I R लिखी गई, पश्चातनामा पोस्टमार्टम की कार्रवाई की गई। पुलिस अधीक्षक जौनपुर महोदय द्वारा टीम बनाया गया और तेईस घंटे के अंदर ये घटना का अनावरण हुआ। इसमें शाहगंज पुलिस की बहुत अच्छी भूमिका रही है। बात जब मृतक से मृतक को मारने के बाद जब ये पकड़ा गया अभियुक्त, तो उसने बताया कि एक महिला में थी जिससे कि इससे भी संबंध थे और मृतक से भी संबंध थे।
कन्नौज में अनियंत्रित ट्रैक्टर ट्रॉली डिवाइडर से टकराकर पलट गई, जिससे ट्रॉली पर सवार करीब पच्चीस से तीस लोग घायल हो गए। घायलों को मेडिकल कॉलेज में भर्ती कराया गया। लखनऊ में भारतीय ब्राह्मण महासभा के राष्ट्रीय अध्यक्ष एडवोकेट अनुराग पांडे ने कार्यालय पर एक प्रेस वार्ता का आयोजन किया, जिसमें उन्होंने बताया कि भगवान परशुराम जी का प्रकटीय दिवस तीन मई अक्षय तृतीया को सोलहवां जन्म समारोह को आयोजित किया जा रहा है, जिसमें परशुराम जन्मोत्सव के साथ साथ सप्त दिवसीय श्रीमद् भगवत कथा का आयोजन भी किया जाएगा।
भगवान परशुराम जी के जन्मोत्सव के अवसर पर हर वर्ष हम लोग कार्यक्रमों का आयोजन करते हैं। एक एक माहौल रहता है हम लोगों के यहाँ। सात आठ दिन हम लोग भगवान परशुराम जी के नाम पर भगवान परशुराम जी जन्मोत्सव मनाते हैं। अब इस बार सोलहवां कार्य वर्ष है हमारा इस कार्यक्रम को करने का। तो इस बार हम लोग बड़े स्तर पर इस कार्यक्रम को कर रहे हैं। भगवान परशुराम जी का जन्मोत्सव मना रहे हैं। उसमें श्रीमद् भागवत कथा का आयोजन होगा। सात दिन लगातार पूरे क्षेत्र की जनता श्रवण करेगी, कथा अमृत का पान करेगी और उसके बाद फिर आठवें दिन हम लोग भंडारा महाप्रसाद वितरण करेंगे और उसी दिन भगवान परशुराम जी का जन्मोत्सव होगा, क्योंकि अक्षय तृतीया के दिन तीन मई को ये कार्यक्रम सुबह से चालू होगा। हवन, पूजन, भंडारा और उसके बाद फिर अच्छे अच्छे सांस्कृतिक कार्यक्रम और ये कार्यक्रम लगातार शाम तक चलता रहेगा।
मथुरा में श्रमजीवी पत्रकार यूनियन रजिस्टर्ड संबंध इंडियन जर्नलिस्ट यूनियन का राष्ट्रीय अधिवेशन का शुभारंभ पच्चीस अप्रैल को मथुरा के होटल गोवर्धन पैलेस में सरस्वती पूजन के साथ शुरू हुआ, जिसमें देश के छब्बीस प्रदेशों से संगठन के पदाधिकारी मौजूद रहे। इस अधिवेशन में देश के पत्रकार हितों से संबंधित कई मुद्दों पर अहम गोष्ठी संपन्न हुई। सम्मेलन में पत्रकारों की विभिन्न समस्याओं के साथ साथ पत्रकारों के पेंशन, उनकी सुरक्षा, आवास और कोरोना में उनके साथ हुई अप्रिय घटनाओं पर सहायता देने की मांग उठाई गई।
में पहली बार इंडियन जर्नलिस्ट यूनियन का राष्ट्रीय अधिवेशन हुआ है, जिसका आयोजन uttar pradesh श्रमजीवी पत्रकार यूनियन के मथुरा इकाई द्वारा किया गया है। इस इस इतने बड़े आयोजन का प्लान हमने दो साल पहले भी किया था, लेकिन कोरोना काल के चलते वो नहीं हो पाया था किसी कारणवश। तो चूंकि लगभग हम पिछले दो सालों से पत्रकार एक दूसरे से नहीं मिल पा रहे थे, तो इस आयोजन में देश भर से छब्बीस राज्यों से पत्रकार आए हैं, पूरा डेलीगेट्स आए हुए हैं। लगभग डेढ़ सौ से पौने दो सौ के बीच में पत्रकार आए हुए हैं, जिसमें पूरा साउथ, नॉर्थ, ईस्ट, वेस्ट चारों स्टेट्स हमारे चारों मतलब चारों दिशाओं से हमारे पत्रकार इसमें आए हुए हैं। मुख्य मुद्दा हमारे हमने जो इसमें जो चर्चा हुई है उसमें हम पत्रकारों की समस्याएं हों, उनके पत्रकार हितार्थ की बातें हैं, उनका उत्पीड़न की बातें हैं कि किस तरीके से पत्रकारों का उत्पीड़न हो रहा है और हम उससे कैसे ओवरकम कर सकते हैं। तो बेसिकली जो सबसे अहम मुद्दे पर बात हुई है वो है एक तो पेंशन योजना, ये जल्द से जल्द लागू की जाए, सरकार से हमने मांग की है। इसके अलावा जो सबसे बड़ी मांग वो है कि जो मजीठिया आयोग की सिफारिश है खासतौर से, जिसमें जो पच्चीस साल से ज़्यादा सेवाएं जो पत्रकार दे चुके हैं या जिनकी उम्र पचपन साल से अधिक है, उस मजीठिया आयोग की सेवाओं को तत्काल जो प्रबंधन है अखबारों के या चैनलों के, उसको लागू करें।
स्वीपिंग मशीन खरीद और फर्जी ढंग से मेडिकल स्टोर खोलने के मामले में सी बी आई की छापेमारी के दौरान माइक्रोबायोलॉजी डिपार्टमेंट में तैनात डॉक्टर बलराम के फ्लैट से विदेशी शराब का जखीरा बरामद हुआ। बता दें कि आबकारी विभाग ने शराब की बोतलें कब्जे में लेकर सीज कर दी हैं और डॉक्टर बलराम के खिलाफ संबंधित धाराओं में मुकदमा दर्ज करा है।
शाम के टाइम पे हमें सी बी आई के डिप्टी एस पी द्वारा एक कॉल किया गया कि उनके द्वारा एम्स में छापेमारी की जा रही है। उस दौरान उनको कुछ शराब भी बरामद की गई है उनके द्वारा। तो मौके पे हम लोगों को बुलाया गया। हम लोगों ने जब गए मौके पे ये पाया कि नौ बोतल वाइन वहाँ पे हमको मिली है और पांच बोतल जो है सात सौ पचास एम एल की वोदका मिली है। इसके अलावा तेरह विस्की मिली है और पांच जो बोतल है वो बियर की हमें पाई गई है। मौके पे उस पर कार्रवाई की गई है हमारे द्वारा और मुकदमा धारा साठ के अंतर्गत पंजीकृत किया गया है।
मुनिकीरेती थाने के पास प्रतिबंधित गंगा घाटों पर स्नान करने से पर्यटक बाज नहीं आ रहे हैं, जिसका नतीजा हो रहा है कि ज्यादातर लोग गंगा में नहाने के दौरान हादसे का शिकार हो रहे हैं। कुछ पर्यटक गंगा में बहने तो कुछ गंगा में डूबने की वजह से काल के गाल में समा रहे हैं। दरअसल पुलिस को सच्चा धाम घाट और शिवपुर स्थित I T B P camp के पास दो पर्यटकों के गंगा में बहने की जानकारी मिली। दोनों ही पर्यटकों की तलाश में S D R F search operation चला रही है। फिलहाल दोनों ही पर्यटकों का गंगा में कुछ पता नहीं चल रहा है।
रुद्रप्रयाग नगर क्षेत्र के आसपास आग लगने से चारों ओर धुआं फैला हुआ है। एक और आग से धूप की चमक ही गायब हो गई है तो दूसरी ओर धुंध से लोगों को सांस लेने में परेशानी हो रही है। साथ ही आंखों में जलन की शिकायतें भी आने लगी हैं। यह हाल तो नगर मुख्यालय का है, जहां जिले के आला अधिकारी मौजूद हैं, जबकि ग्रामीण क्षेत्रों में स्थिति और ज्यादा बदतर है। शाहजहांपुर में सपा प्रत्याशी और पूर्व विधायक रोशनलाल शर्मा की बिल्डिंग गिर जाने के बाद समाजवादी पार्टी का डेलीगेशन शाहजहांपुर पहुंचा, जहां सपा डेलीगेशन गिराई गई बिल्डिंग का जायजा लेने के लिए पहुंचे। इसके बाद मीडिया से बातचीत करते हुए डेलीगेशन का नेतृत्व कर रहे पिछड़ा वर्ग प्रकोष्ठ के प्रदेश अध्यक्ष राजपाल कश्यप ने कहा कि समाजवादी पार्टी के प्रत्याशियों और कार्यकर्ताओं को जानबूझकर निशाना बनाया जा रहा है, उनके घरों में तोड़फोड़ की जा रही है, जिसे समाजवादी पार्टी किसी भी कीमत पर बर्दाश्त नहीं करेगी। राजपाल कश्यप ने यह भी कहा कि जहां जहां समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता पर पुलिस प्रशासन ने कार्रवाई की है, इन सभी मामलों को विधानसभा और संसद में उठाया जाएगा।
समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय श्री अखिलेश यादव जी के निर्देश पर समाजवादी पार्टी प्रतिनिधिमंडल में हमारे पूर्व मंत्री श्री हेमराज वर्मा जी, श्री जिलाध्यक्ष श्री तनवीर अहमद जी और मैं स्वयं हूँ, और श्री अमित यादव जी, शशांक जी एम एल सी पूर्व, उपेंद्र पाल सिंह जी, नीरज मौर्य जी, कपिल वर्मा जी और पूरा पार्टी के रणंजय सिंह और पार्टी के हमारे जितने भी वरिष्ठ लोग हैं सभी लोग आज आए हैं। श्री रोशन लाल वर्मा जो लोधी बिरादरी के विधायक थे, तीन बार के विधायक, और जब तक ये बी जे पी में थे तब तक ये बिल्कुल सही थे, और बी जे पी छोड़कर इन्होंने समाजवादी पार्टी की नीतियों और कार्यक्रमों से प्रभावित होकर माननीय अखिलेश यादव जी ने इन इनको टिकट दे दिया, इन्होंने ज्वाइन कर ली, इनको टिकट दे दिया।
उत्तरकाशी में ग्रामीणों के आराध्य देवता कंडार तिलोथ गांव के नाग देवता की अगुवाई में दो दिन सोमेश्वर देवता के मेले का आयोजन किया गया। अंतिम दिन भगवान सोमेश्वर देवता का आसन लगाया गया। इस दौरान मांडो गांव सीटियों से गूंजता उठा। देखते ही देखते पशवा पर सोमेश्वर देवता अवतरित हुए। उसके बाद गांव के युवा अपने हाथों में तेज धार की डांगरियां, छोटी कुल्हाड़ियों पर नंगे पांव चलने लगे, जो अपने आप में काफी अलग था। उत्तरकाशी के नवनियुक्त जिलाधिकारी अभिषेक रोहेला ने रविवार की अपराह्न में जनपद के तिरपनवें जिलाधिकारी के रूप में पदभार ग्रहण किया। नवनियुक्त जिलाधिकारी द्वारा विकास भवन परिसर में स्थित कोषागार पहुंचकर डबल ब्लॉक का निरीक्षण कर कोषागार का भी चार्ज लिया। श्री रोहेला ने जनपद पहुंचकर बाबा विश्वनाथ और शक्ति माता मंदिर में पूजा अर्चना भी की। और इसी के साथ फिलहाल खबरों में इतना ही। आप बने रहिए News World India के साथ।